नमस्कार, मैं वीना, आपका अपने चैनल पर स्वागत करती हूँ, आज हम बनाने जा रहे हैं कोकोनट मिल्क या नागिल का दूद, कोकोनट मिल्क को एक चमतकारी दूद माना जाता है, यह हमें कई बिमारियों से बचाता है और हमारे शरीर की बिमारियों के लड़ने की शमता यानि इम्म्यून पावर को स्ट्रॉंग करता है, कोकोनट को highly nutritious और fiber rich माना जाता है, इसमें कहीं तरह के vitamins होते हैं, जैसे vitamins C, E, B1, B3, B5, B6 और minerals जैसे iron, sodium, calcium, magnesium और phosphorus, coconut मिलके बहुत फायदे हैं, नमबर एक, यह blood pressure और cholesterol को कम करके आपके heart को लाग पहुचाता है, नमबर दो, यह आपका बजन कम करने की मदद करता है, और इसे हर रोज बीने से skin glow करती है, नमबर तीन, थकान दूर करता है, नमबर चार, यह आपके digestive system को strong करके constipation से भी रहाद दिलाता है, नमबर पांच, यह anemia से बचाता है, गरवती इस्त्रियों के लिए राम बान है, नमबर च्छे, यह joint pain और arthritis से भी बचाव करता है, नमबर साथ, यह ulcer से भी राहत दिलाता है, नारियल दूद बनाने के लिए हमें इन चीजों की जरुद पड़ती है, एक नारियल जिसे हम हिला कर देखेंगे, कि इसमें पानी है या नहीं, अगर है तो यह नारियल perfect है, तीन गलास नारियल का दूद बनाने के लिए हम आदा नारियल की गिरी को बरिक-बरिक कर लेंगे, वे बारा खजूर को बरिक-बरिक बिनार लेंगे, वे चार छोटी इलाइची का पाउडर, पानी, तीन गलास पानी, अब यह सब समगरी मिक्सी में डालके, दो गलास पानी डालेंगे, अब इसको चर्ण करेंगे, अब चर्ण करने के बाद इसको हम चलनी से चान देंगे, अब बन्याद करेंगे ले झालेंगे, देखिए इसका ये गूदा निकल गया है, इस गूदे से आप आटे में मिलाके प्रोटी भी बना सकते हैं, जो की बहुत पॉस्टिक होती है, फिर इसमें हम एक ग्लस पानी और मिला देंगे, ये लीजे आपका नारियल का दूद बन गया है, इसमें हम थोड़ी बरफ की क्यूब्स भी डाल देंगे, जिससे ये और स्वाधिश्ट लगेगा, लीजिए ये अब आपका कोकोनेट मिल्क तयार है, देने बाद, जिक अल्वान कोवेश्स